जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं वो पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा दो और डिस्ट्रिक्ट के लिए पीएन की भर्ती जारी कर दी गई है। तो दोस्तों, ये जो भर्ती है ये सोनीपत और पानीपत ज़िलों के लिए जारी की गई है, जिसमें आपको टोटल 22 पोस्टें दी गई हैं। तो दोस्तों, इसके लिए प्लस टू पास वाले आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों, आगे हम आपको वीडियो में इसका पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताएंगे और आप इसका जो एप्लीकेशन परफॉर्म है वो कैसे फिल करोगे उसके बारे में भी हम आगे आपको वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे भी आने वाली सभी वैकेंसीज़ की डिटेल के बारे में आपको टाइम टू टाइम अपडेट होता रहे। तो दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन है ये पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा जारी की गई है, जिसमें पानीपत मंडल में चपरासी के पद हेतु आपको नियुक्ति हेतु सूचना जारी की गई है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी वैकेंसीज़ की। तो इसमें जो आपकी सोनीपत डिस्ट्रिक्ट है उसमें पंद्रह पोस्टें जारी की गई हैं, जिसमें छः पोस्टें जनरल कैटेगरी की हैं, तीन अनुसूचित जाति के लिए है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए पाँच पोस्टें हैं और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए एक पोस्ट जारी की गई है। तो दोस्तों, इसके बाद जो आपका पानीपत डिस्ट्रिक्ट है उसमें आपको सात पोस्टें जारी की गई हैं, जिसमें जनरल की तीन पोस्टें हैं, अनुसूचित जाति की एक पोस्ट है और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो पोस्टें जारी की गई हैं और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए भी एक पोस्ट जारी की गई है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो इसके लिए जो है आपकी प्लस टू पास होनी चाहिए और आपको अंग्रेजी और अंग्रेजी का पढ़ने और लिखने का ज्ञान होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद इसमें जो आपकी आयु सीमा है वो आपकी अठारह वर्ष से लेकर चौबीस वर्ष तक दी गई है, जो कि काउंट की जाएगी एक जनवरी दो हज़ार बाईस तक। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके अधिकतम आयु में छूट की। तो अनुसूचित जाति के लिए पाँच साल की छूट रहेगी, अनुसूचित जनजाति के शारीरिक विकलांग के लिए पंद्रह साल की छूट रहेगी, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन साल की छूट है, अन्य पिछड़ा वर्ग शारीरिक विकलांग के लिए तेरह साल की छूट रहेगी और सामान्य वर्ग के शारीरिक विकलांग के लिए दस साल की छूट दी गई है। तो दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं स्थायी निवासी डोमिसाइल प्रमाण पत्र की। तो अभ्यर्थी केवल संबंधित जिले पानीपत या सोनीपत का स्थायी निवासी होना चाहिए। अभ्यर्थी जिस जिले का स्थायी निवासी होगा उसी जिले की रिक्तियों के लिए योग्य होगा। प्राधिकारी द्वारा जारी किया गया स्थायी निवास प्रमाण पत्र अथवा रोजगार कार्यालय जिला सैनिक बोर्ड में पंजीकरण प्रमाण पत्र की प्रति आवेदन के साथ आपको लगानी पड़ेगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी चयन प्रक्रिया की। तो इसमें जो है आपकी टेंथ और प्लस टू के परसेंटेज के हिसाब से आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, जिसमें आपका दसवीं का चालीस परसेंट और बारहवीं का आपका साठ परसेंट लिया जाएगा। तो दोस्तों, इसकी विंटेज जो है वो दसवीं की चालीस परसेंट और बारहवीं की साठ परसेंट रहेगी। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी सैलरी की। तो इसमें जो आपकी सैलरी है वो चौदह हज़ार पाँच सौ प्लस आपको अन्य भत्ते बैंक के अनुसार दिए जाएंगे।
और दोस्तों इसके बाद बात करते हैं इसकी लास्ट डेट की। तो इसकी जो लास्ट डेट है वो पाँच मार्च तक रखी गई है, जो कि आपने इसे पंजीकृत डाक के ज़रिए या फिर आप इसे स्पीड पोस्ट के ज़रिए भी इसके फॉर्म को सेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप बात कर लेते हैं इसकी कुछ कंडीशंस की। तो इसका जो आपका आवेदन पत्र का लिफाफा होगा उसके ऊपर आपने पंजाब नेशनल बैंक पानीपत मंडल में चपड़ासी के पद हेतु नियुक्ति हेतु पानीपत या सोनीपत जिस ज़िले के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो आपने लिखना है। तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं कि इसका जो आवेदन है वो आपने कहाँ पर भेजना है। तो उसका जो एड्रेस रहेगा मुख्य प्रबंधक मानव संसाधन विकास पंजाब नेशनल बैंक मंडल कार्यालय एस सी ओ एक सौ सत्तर सेक्टर तेरह सतारह पानीपत तेरह इक्कीस जीरो तीन पर आपने इसे जो है पंजीकृत डाक के जरिए या फिर स्पीड पोस्ट के जरिए सेंड करना है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके आवेदन के प्रारूप की। तो इसमें जो आपका आवेदन या एप्लीकेशन प्रोफॉर्मा रहेगा वो कुछ इस तरह का रहेगा, जिसमें पानी पंजाब नेशनल बैंक में चपरासी के पद हेतु जिला कौन सा है वो आपने लिखना है। इसके बाद आपकी एक पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ ज़रूर लगी होनी चाहिए और आपका नाम, पिता पति का नाम, जन्म तिथि, दिनांक एक एक दो हज़ार बाईस को आपकी आयु कितनी बनती है वो आपने लिखनी है। उसके बाद आपकी शैक्षणिक योग्यता में आपका टेंथ प्लस टू और अगर आपने अन्य कोई स्टडी कर रहे हो तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। इसमें आपने बोर्ड पास करने का वर्ष, अधिकतम अंक, प्राप्त अंक और अंकों का प्रतिशत क्या है वो भी आपने ज़रूर लिखना है। तो दोस्तों इसके बाद आपका अंग्रेजी भाषा पढ़ने और लिखने का आधारभूत ज्ञान आएगा। उसके बाद आपका वर्ग कैटेगरी क्या है वो आपकी आएगी। अभ्यर्थी किस ज़िले का स्थायी निवासी है वो आपने लिखना है। इसके बाद आपका टेलीफोन नंबर या मोबाइल नंबर और पत्र व्यवहार का पूरा पता पिन कोड सहित आपने लिखना है। उसके बाद आपकी डिक्लेरेशन है और इसके बाद आपने दिनांक, स्थान और आपका अभ्यर्थी के हस्ताक्षर भी आएंगे। तो दोस्तों ये इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी। अगर इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई भी क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।